हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में। और आज हम शुरू कर रहे थे कर्नल करण की सीरीज की कॉमिक्स Maut Ka Badla Maut। ये इसका दूसरा भाग है, चलिए शुरू करते हैं। पहले भाग में हमने यहाँ तक की कहानी कंप्लीट कर चुके हैं, चलिए शुरू करते हैं दूसरा भाग। मैं वहाँ जा, जाना चाहता हूँ क्योंकि फंटूस हमें उसी क्लब में मिल सकता है। ओके, मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। रॉयल क्लब का हॉल ग्राहकों से भरा हुआ था। यहाँ तो कोई टेबल खाली नहीं है। काउंटर पर चलो, वहाँ स्टूल खाली है। वह काउंटर के सामने पड़े स्टूल पर जा बैठे। दो एप्पल जूस दो। अब सवाल यह है कि फंटूस को कैसे तलाश किया जाए। तभी बॉब, उधर देखो, क्या है फंटूस? हाँ, लेकिन उस पर हम अभी हाथ नहीं डालेंगे। मैं उस इजरायली जासूस से भी निपटना चाहता हूँ जो कैप्सूल खरीद रहा है। इतनी देर में फंटूस वापस बाहर निकल गया था। वह तो गया, जाने दो, अब वह मुझसे बच नहीं सकेगा। कुछ देर बाद दोनों भी क्लब से बाहर निकले और गाड़ी में बैठकर चल दिए। मैं कुछ समझा नहीं, तुमने फंटूस को जाने क्यों दिया? मैं उस पर उस वक्त हाथ डालूंगा जब वह कैप्सूल बेच रहा होगा, और मार्कोस ने मुझे बताया है कि इजराइल एजेंट से उसका सौदा रॉयल क्लब में ही होगा। अब मुझे क्लब पर नज़र रखनी होगी। फिलहाल तो ऐसा लगता है कि कोई हम पर नज़र रखे हुए है। एक गाड़ी हमारे पीछे आ रही है। हो सकता है मुझसे निपटने के लिए फंटूस ने गुंडे भेजे होंगे। उनसे मुझे देख लिया हो देख लिया था उसने मुझे देख लिया था। कर्ण का अनुमान ठीक निकला। अचानक पीछे आने वाली गाड़ी से फायरिंग होने लगी। डैमिट, वह स्टेनगन से हमला कर रहे हैं। सड़क के किनारे गाड़ी रोक दो बॉब, जल्दी। गाड़ी रोककर दोनों नीचे उतरे। हमलावर की गाड़ी भी कुछ दूरी पर रुक गई थी। ढाई। हमलावर चार थे और चारों ही अंधाधुंध गोलियां बरसा रहे थे। रट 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 रट। कर्ण स्टेनगन वाले का निशाना लेने के की कोशिश में था। एक बार जब उसने बास्ट बास्ट मारने के लिए सिर उभारा तो ढाई आई ले बेटे। उसी वक्त बॉब की चलाई हुई गोली एक अन्य बदमाश को लगी। आ ढाई। अपने साथियों को गिरते देख दो शेष दो गुंडे गाड़ी में घुस गए। वह भाग रहे हैं, हम उनका पीछा करें करेंगे। लेकिन जब बॉब की नज़र अपनी गाड़ी को के एक टायर पर पड़ी, सिट, यह टायर तो फट गया है, स्टेनगन की गोली लगी होगी। अब पीछा करने का विचार छोड़ छोड़ो, आओ उन लोगों की उन लाशों को देखते हैं। कर्ण को गुंडों की लाशों से कोई दिलचस्पी नहीं थी। बॉब को वहीं छोड़कर वह अपने होटल के कमरे में आ गया। फंटूस मुझे देखकर घबरा गया है, इसीलिए मुझ उसने मुझ पर हमला करवाया है, लेकिन वह खुद सामने नहीं आया। उसे सामने लाने के लिए मुझे एक बार फिर रॉयल क्लब जाना होगा। तभी फ़ोन की घंटी बजी। मैं बॉब बोल रहा हूँ कर्ण, फंटूस को गिरफ्तार करने के लिए मैं रॉयल क्लब पर रेड करने जा रहा हूँ। नहीं बॉब, प्लीज़ बॉब, इतनी जल्दी ना करो। फंटूस से मैं अपने ढंग से निपटना चाहता हूँ। तुम कल तक ठहर जाओ। कल शाम मैं खुद क्लब में क्लब में जाने वाला हूँ। क्यों नहीं, क्यों?
काफ़ी बहस के बाद बॉब ने कर्ण की बात मान ली और फ़ोन बंद कर दिया। अगली शाम अपने चेहरे पर कुछ मामूली परिवर्तन कर, करके कर्ण क्लब पहुँचा। पहली नज़र में मुझे कोई नहीं पहचान सकेगा। एक टेबल पर बैठकर उसने कॉफ़ी का ऑर्डर दिया और जब बेयर कॉफ़ी लेकर आया, मेरे एक मित्र मिस्टर फंटूस अक्सर इस क्लब में आते हैं, क्या वह आज भी आएँगे? कुछ पता नहीं साहब, वह साहब भी भी मिस्टर फंटूस को पूछ रहे थे। कर्ण ने उस व्यक्ति की ओर ध्यान से देखा। वह व्यक्ति इजरायली लगता है। क्या फंटूस उसी से सौदा कर रहा है? कुछ और लाऊं साहब? नहीं, तुम जाओ। कर्ण को बैठे दस मिनट ही हुए थे कि फंटूस हॉल में प्रविष्ट हुआ। फंटूस? तभी कर्ण ने उस बैरे को फंटूस से कुछ कहने को कुछ कहते हुए देखा। बैरा उसे क्या बता रहा है? फिर फंटूस हॉल में हॉल में एक तरफ़ बने फैमिली कैबिन की ओर बढ़ा और एक व्यक्ति को भीतर कैबिन के भीतर चला गया। शायद वह कैबिन में किसी से मुलाकात करेगा। ओह, यह वह व्यक्ति भी कैबिन में जा रहा है। तुरंत कर्ण भी उठकर उस कैबिन के बराबर वाले कैबिन में जा बैठा। फंटूस अवश्य ही इजरायली जासूस से भेंट कर रहा है, मुझे उनकी बातचीत सुननी चाहिए। और अपने उसने अपनी जेब से एक यंत्र निकाला। तु, तुरंत ही दूसरी ओर की आवाज़ें उसके कान में पड़ी। तुमने रुपए का प्रबंध कर लिया है? हाँ, आज रात दो बजे तुम्हें रुपए मिल जाएँगे। गुड, तुम्हें गुड, रुपए लेकर तुम यहीं आना यहीं आ जाना। मेरा आदमी तुम्हें क्लब के तहखाने में पहुँचा देगा। मैं तुमसे वहीं मिलूँगा और रुपए लेकर कैप्सूल तुम्हें दे दूँगा। ठीक है। तभी कर्ण के कैबिन में वही बैरा प्रविष्ट हुआ। ओह साहब, आप यहाँ बैठे हैं। मैं आपको आपको बताने आया था कि मिस्टर फंटूस आ गए हैं। मुझे पता है, तुम एक कॉफ़ी और ले आओ, लेकर आओ। बेरा चला गया। यह बेरा जानबूझकर भीतर आया था, शायद वह फंटूस का ही आदमी है। उसने दोबारा दीवार से से आला लगाया, लेकिन अब दूसरी ओर सन्नाटा था। ओह, शायद वह दोनों कैबिन से निकल चले गए हैं। कर्ण भी कैबिन से बाहर निकला। वह रहा फंटूस, पिछले दरवाजे से बाहर जा रहा है। बिल चुका चुकाए बिना ही कर्ण भी उस दरवाजे से बाहर निकल गया। अब फंटूस को न फंटूस को नज़रों से ओझल नहीं होने दूँगा। गली में गली में मध्यम प्रकाश था। वह जैसे ही आगे बढ़ा, ढिसुम आ। कुछ ही क्षण के लिए उसकी आँखों के सामने अंधेरा छा गया। अब आँख आँखें देखने योग्य हुई। ओह गॉड! उसने उठने की कोशिश की। ठाक आई। छुरे वाले ने उसके पेट में बूट की ठोकर मारी। उफ!
लेकिन इस बार कर्ण कलाबाजी खाकर उठ खड़ा हुआ और जेब से पिस्तौल निकाल ली, लेकिन गुंडे ने चैन को झटका दिया तो पिस्तौल कर्ण के हाथ से निकल गई। तड़ाक, उफ। कर्ण समझ चुका था कि यह ज़िंदगी और मौत की लड़ाई है, अतः वह खाली हाथ ही उनसे भिड़ गया। डिशुम डिशुम। छुड़े वाले गुंडे की कलाई उसके हाथ में आ गई। आ तड़ाक, संभालो इसे। लेकिन वह चारों भी ज़बरदस्त लड़ाके थे। उन्होंने एक साथ उठकर हमला किया। डिशुम। इस बार कर्ण को संभलने का अवसर नहीं मिला। आई उफ। फिर डंडे की ज़बरदस्त चोट उसके सिर पर पड़ी। कर्ण की आँखों के आगे अंधेरा छा गया। तभी गली में कुछ लोगों के दौड़ने की आवाज़ सुनाई दी तो गुंडे घबराकर भाग गए। भागो। कर्ण को जब होश आया तो वह अस्पताल में था। बॉब उसके निकट बैठा था। मैंने तुम्हें वहाँ अकेले जाने के लिए मना किया था ना? सॉरी बॉब, अगर मेरे आदमी ठीक समय पर ना पहुँच जाते तो वह लोग तुम्हारी हत्या कर डालते। यहाँ तुम अकेले फंटूस का मुकाबला नहीं कर सकोगे। ठीक है बॉब, अब तुम जैसा कहोगे मैं करूँगा। अब तुम कुछ नहीं करोगे। कल मैं क्लब पर रेड करके फंटूस को गिरफ़्तार कर लूँगा। तुम्हें आराम की ज़रूरत है, इसीलिए तुम अस्पताल में ही रहोगे। तुम्हारा पिस्तौल गली में से गली में से मिल गया था, लेकिन अभी वह मेरे पास रहेगा। ठीक है। उसे आराम करने का मशवरा देकर बॉब वापस चला गया। कर्ण ने कलाई पर बंधी पट्टी देखी। एक बजे कर्ण ने कलाई पर बंधी घड़ी को देखी। एक बजे है। दो बजे क्लब के तहखाने में फंटूस वह कैप्सूल इजराइल एजेंट को बेच देगा। उसे पता नहीं है कि मैंने उनकी बातें सुन चुका हूँ। अब मुझे अस्पताल से गायब होना चाहिए। बिस्तर से उठकर वह चुपचाप अस्पताल से निकल गया। पहले अपने होटल चलकर हथियार लेना होगा। होटल के कमरे में पहुंचकर उसने अपने सूटकेस के गुप्त खाने से दूसरा पिस्तौल निकाला, जेब में रखा, साथ ही कुछ और ज़रूरी चीज़ें भी अपने लिबास में छिपा ली। ठीक दो बजे वह रॉयल क्लब के पीछे उसी गली में पहुँचा जहाँ गुंडों ने उसे बेहोश किया था। फंटूस सोचा भी नहीं नहीं सकेगा कि मैं इतनी जल्दी यहाँ वापस आ जाऊँगा। क्लब का मुख्य गेट बंद हो चुका था। क्लब के पिछले दरवाजे पर पहुंचकर कर्ण ने एक एक तार दरवाजे के ताले में डाला, दरवाज़ा खोलकर भीतर प्रविष्ट हुआ। यहाँ तो कोई नहीं है, तहखाने का रास्ता ढूंढना सरल काम नहीं होगा। तभी संयोगवश उसकी मुश्किल आसान हो गई। ओह, यह तो वही बैरा है। बाहर आकर बैरा दरवाज़ा बंद कर रहा था कि कर्ण बिल्ली की तरह चलते हुए उसके पीछे पहुँच गया। कहा, कौन हो तुम? अपने हाथ ऊपर उठा लो दोस्त। फंटूस कहाँ है? वह यहाँ नहीं है। बको मत, मुझे पता है कि फंटूस एक इजरायली जासूस के साथ नीचे तहखाने में मुझे तहखाने में है। मुझे तहखाने में ले चलो वरना मैं तुम्हें गोली मार दूँगा। नहीं, मुझे मत मारना। तो फिर मुझे तहखाने में ले चलो। अच्छा।
बेरे ने फिर से दरवाज़ा खोला। यह तहखाने का रास्ता है, नीचे एक ही कमरा है। तुम तुम अकेले चले जाओ, फंटूस मुझे देखेगा तो नाराज़ हो जाएगा। नाराज़ होगा। ठीक है, तुम यहीं आराम करो। तड़ा बेरा नीचे गिरकर बेहोश हो गया। कर्ण दबे पांव नीचे पहुंचा। वही कमरा है। दरवाजे के निकट पहुंचकर, यह कैप्सूल प्राप्त करने के लिए मुझे कई हत्याएं करनी पड़ी है और अपनी जान का खतरा उठाकर मैं इस इंडिया से लेकर आया हूँ। हम भी तुम्हें इसकी पूरी कीमत दे रहे हैं। अंदर केवल वही दो हैं और उनके लिए मैं अकेला काफ़ी हूँ। अगले ही पल, तुम दोनों अपने हाथ ऊपर उठा लो। कर्ण, तुम यहाँ कैसे पहुँचे? अपनी टांगों से चलकर। तुम्हारे गुंडे मेरा कुछ ज़्यादा नहीं बिगाड़ सके थे। तभी इजराइल एजेंट ने जेब की ओर हाथ बढ़ाया, लेकिन कर्ण सावधान था। ढाएं, ओह, मैं अपने देश के दुश्मनों को जिंदा नहीं छोड़ता फंटूस, और तुमने तो मेरे देश में दो हत्याएं की है, उन जिनमें से एक बिल्कुल निर्दोष था। मेरा मतलब कस्टम के उस जासूस से है जिसे तुमने एयरपोर्ट के टॉयलेट। कर्ण को बोलने में व्यस्त देख फंटूस ने उस पर छलांग लगाई, लेकिन ढाएं, ओफ, यह रही मेरे देश की अमानत। मेरे मिशन मेरा मिशन पूरा हुआ। कैप्सूल जेब में रखकर वह तहखाने से बाहर निकल आया। अब मैं अस्पताल जाकर आराम करूंगा। बॉब को भी यहाँ आने की जरूरत नहीं है। बॉब को भी यह बताने की जरूरत नहीं है कि मैं क्या कर चुका हूँ। आधे घंटे बाद वह अस्पताल के बिस्तर पर लेटा गहरी नींद सो रहा था। समाप्त। चलिए दोस्तों, ये कॉमिक्स यहाँ समाप्त होती है। मिलते हैं फिर ऐसे किसी अच्छे से कॉमिक्स के अच्छे से भाग में। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे ताकि हम आपके लिए ऐसी ही अच्छी अच्छी कॉमिक्स लाते रहें। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी ऐसे ही अच्छे कॉमिक्स के अच्छे से भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद, विदा।